नमस्कार दोस्तों 22 सिग्नल सॉफ्ट्वेर में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं हमने एक व्यूवर ने कमेंट डाला था कि बैंक निप्टी वो टाटा स्टिल का तीन मार्च का वीडियो बना ये तो मैं उसका वीडियो बनाने जा रहा हूँ तो सॉफ्ट्वेर के अंदर पहले में आपको इन्फोर्मेशन दे देता हूँ अगर सॉफ्ट्वेर के अंदर सही ट्रेड मिलता है तो ही हम ट्रेड लेते हैं अगर गलत सिग्नल मिलता है तो सॉफ्ट्वेर आपको खुद बता देगा कि ये सिग्नल है वो गलत है और लाया भी था कि यह सिगनल कंफॉर्म है आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं पक्का ट्रेड है अब वो केसे पता चलेगा तो बाई सिगनल के पहले हमें चेक करना होता है कि यह सा उपर की साइड का ब्लू कंफोर्मेशन एरो लगा है तो हम बाई में काम करेगे साथ में हमारा होता है कि जबी भी हमें बाई मिले तब यह वाइट कलर की लाइन से मार्केट उपर होना चाहिए तो अल्रेडी है दूसरा हमें चेक करना होता है कि नीचे की दोनों रिबीन ग्रीन में होनी चाहिए तो अल्रेडी है यहां कम से कम तीन से चार राउंड है वो green में होना चाहिए तो already सभी round green में है यहां भी green है यहां भी green है यहां भी green है और यहां भी green है तो इसका मतलब एह है कि full green zone में है full uptrend में है तो इसमें आप lot की quantity ज़्यादा कर सकते है क्योंकि दोनों seat से verify trade है और बहुत confirm signal है तो इसमें आपको lot की quantity ज़्यादा करनी चाहिए दूसरा वो viewer ने बोला था कि Tata Steel का भी वीडियो बनाए तो Tata Steel को भी देख लेते हैं तो Tata Steel के अंदर भी यहां buy signal जनरेट हुआ था और confirm trade था क्यों confirm था क्योंकि buy के पहले देखिए यह उपर की side का blue arrow लगाता अब आगे ज़कर software का आपको target आनने के बावजूद भी आपको continue hold रखवाता है आप दूसरे software में एक target लेकर आप confused हो जाते हैं कि अब यह उपर जाएगा या नहीं जाएगा पर यहां software आपको continue support देता रहता है आपका confidence increase करवाता है जैसे कि यहां मैं आपको बोलता हूँ उपर की side का arrow डाला तो आपको बोला कि यह और उपर जाने वाला है आप hold किये थोड़ा आगे गया फिर से software ने बोला कि यह और उपर जाने वाला है hold किये अभी तक software ने कोई exit point नहीं दिया है जब exit आएगा तब reverse blue arrow डाल देगा तब आपको exit कर लेना है उसके पहले का देखिए तो यहां sales signal था sales signal भी perfect था उसका condition में आपको बता देता हूँ अगर downside arrow मिलता है तो ही हम sale में काम करेगे अब आगे जाकर software market चलने लगा करीब हम यहां market पहुचा तब एक reverse blue arrow आया तो हम क्या कर लेगे यहां से हमारी जो भी position यहां sale में बनी थी वो सिफ हम exit करेगे तो एसी तरह हम software में काम करते है अगर फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आया तो मुझे नीचे description box में हमारा contact number दिया गया है आप मुझे contact करियेगा मैं आपको free में demo दिखा दूगा अगर किसी को कोई भी script के उपर वीडियो बनवाना जाते है तो मुझे whatsapp पर message करियेगा या फिर comment करियेगा मैं वोक script के उपर वीडियो बनाने की जरूर कोशिश करूगा और इस channel पर मैं free में daily live करने की कोशिश करता हूँ अगर पहली बार देखते हैं तो हमारी channel को subscribe करना मत बुलिएगा धन्यवाद दोस्तों कल फिर से मिलेगे live event के अंदर तब तक बने रहे हमारी इस YouTube channel के साथ जाहे हैं